हावडा के सबसे ज्यादा चर्चित सिक्योरिटी गार्ड विजय मलिक हत्याकांड मामले के आरोपी पूर्व पार्षत सेलेश राय समेट 6 लोगों को रिहाग कर दिया गया है सोमवार को हावडा कोड एडिशनल डिस्ट्रिक जज शर्बानी बसु चटोपाध्या ने ये फैसला सुनाया शैले समेट और 5 लोग भी बेकसूर साबित हुए हैं इनमें ITBB का जवान संजय यादव, प्रहलाज सिंग, दिलिप साव, विक्रम मंडल वसोमनाद दास शामिल है गट 17 जून 2016 को हावडा थाना अंतरगत राउंड टैंक लेन के शांती निकेतन नामक एक इमारत के सिक्योरेटी गाड विजे मलिक की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी इस घटना में 13 जून 2017 को शैलेश राय को हावडा थाने की पुलिस ने गिरफतार किया था, इस मामले में पुलिस ने कुल 6 लोगों को गिरफतार किया था कोट के फैसले से शेलेश राय की पतनी सभीता राय वो परिवार खुश है, सभीता राय ने कहा कि उन्हें नया पालिका पर पूरा भरोसा था बहुत ही खुशी लगरार किया, सत्य के जीत हो गया, हम लोगों का मेहनत सफल हो गया फाइनल जाजमेंट जे छोजोन आसमी ट्राइल फेस को चुलो तरफ पुत्ते के इकिस्ते खालास देएज़ो